हलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हैं आप लोग काफी अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे और आपकी पढ़ाई भी काफी वेहतर चल रही होगी तो आईए आज आपका स्वागत करते एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो में जिसके अंतरगत हम लोग टाइम इंटेंस के कुछ बहुत ही चुनिंदा सवाल को आपके लिए लेकर आए हैं जो या तो पहले पूछे गए हैं एक्जामिनेशन में या आने वाले एक्जामिनेश तो जब कभी भी आप टाइम इंटेंस के कुछ बना रहे हैं तो आप इस बात का ध्यान रखें कि टाइम ओफ एडबॉब क्या है तो यहां पे टाइम ओफ एडबॉब के रूप में इस्टरडे है तो टाइम ओफ एडबॉब के रूप में आपका इस्टरडे है तो हम हो इस तरह का कोई भी time of head bob रहेगा तो वो sentence simple past में होगा और simple past का जो structure होता है वो subject plus भाव का दूसरा रूप plus क्या होता है object होता है तो अगर हम बात करते हैं दिये गए विकल्प पे तो दिये गए विकल्प में हमारा तीसरा option बिल्कुल correct है त्योंकि हमारा meat का जो तीसरा रूप होता है वो क्या होता बावू वो mate होता है चलते हम लोग अगले प्रस्ण के तरफ प्रस्ण है if see dash me I sell by a car देखिए हाँ पे यह जो sentence है वो conditional sentence है क्या बावू conditional sentence है और conditional sentence में हमको एक चीज़ का ध्यान देना है कि अगर हमारा जो है वह subordinate clause यह आपका subordinate clause है और यह आपका क्या है principle clause तो अगर principle clause हमारा किस tense में है simple future tense में है किसमें बावू simple future tense में है तो हमारा subordinate clause जो होता है वह simple present में होता है किसमें होता बावू simple present में होता है तो यहाँ पर हम लोग ध्यान देंगे कि अब यहाँ पर हमारा जो given विकल्प है, जो given option से उसके हिसाब से बात करते हैं, तो C चुकी third person का singular number है, तो इसके साथ singular verb लगेगा, तो जो हमारा पहला option है helps, यह singular है, तो यहाँ पर right answer option number क्या हो जाएगा, A हो जाएगा, क्योंकि simple presentance क structure होता है, subject plus mb1 या mb5 plus verb, प्लस क्या होता है, object होता है, चलते हम लोग अगले प्रस्ण की तरफ, हमारा प्रस्ण है, my father will have sent money before I dash hostel, देखिए यहाँ पे क्या है, यह जो आपका sentence है, यह future perfect का है, इसका अबाव हो, future perfect, आपको ध्यान देना, future perfect का structure होता है, subject plus will, plus have, will या sell भी क will या sell, plus have, plus bhav का, तीसरा रूप, plus क्या होता है, यह future perfect का structure है, और जब आप बात कर रहे है, future perfect का, तो निशित रूप से जो होगा, यहाँ पे जो हमारा दूसरा जो clause होगा, वो present form में होगा, तो my father will have sent money before I reach hostel, मतलब मेरे पैसा, पापा जो होगा, पैसा भेज चुकेंगे, म अगले प्रसंद की तरफ चलते हैं, सुमन डैस अस्कूल, विफोर दा बेल रैंग, यहाँ पर देखे क्या है, कि यह जो विफोर है, वो एक क्या है बाभू, कंजंग्सन है, और इस कंजंग्सन से दो संटेंस जुड़ा होगा है, तो कंजंग्सन से जब दो संटेंस, कंज संटेंस जुड़ा हो, तो एक संटेंस पर हम गौर करें, तो यह आपका क्या है, सिंपल पास्ट है, यह आपका क्या है बाभू, सिंपल पास्ट है, तो यह जो संटेंस होगा, वो किसमे होगा, पास्ट परफेक्ट में, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया है, कि परफेक्ट और simple past, before या after से क्या होते हैं, connected होते हैं, तो यहाँ पर यह past perfect होगा, तो इसका जो structure होता है subject plus head plus bow का तीसरा रूप plus क्या होता है, object होता है तो यहाँ पर जो हमारा right answer हो जाएगा, वो option number B होगा someone had reached the school before the bill rang, चलते हम हम लोग अगले प्रसंट के तरफ I wish, I dash अकिर केटर, देखिए हाँ पर क्या है कि अगर I wish हो, we wish हो और इस तरह का कोई भी जो है वहाँ, suppositional sentence हो, तो suppositional sentence जहाँ पर भी आपको मिल रहे हो तो सारे subject के साथ हम लोग कौन से भर्व का प्रियोग करते हैं कि तरफ प्रसंट है, see, talks as if, यहाँ पर देखिए क्या है as if लगा हुआ है, as if का मतलब होता है मानो की, as if का मतलब की होता बाब, वो मानो की या मानो तो यहाँ पर बात करते हैं कि जब कभी भी किसी sentence में as if लगा हो, तो इसके बाद subject की चाहे कोई भी हूँ, वर्भ हमेसा क्या लगता है, वर्भ लगता है see, talks as if, see, were a scientist हुआ, ऐसे बात करता है मानो क्या हो, बैग्यानी को तो यहाँ पर जो है, हमारा right answer हो जाएगा क्या, option नमर C और यह बहुत ही important सवाल है, इसे आप याद रखेंगे, as if के बाद कोई भी subject अगर आता है, suppositional sentence में, तो वहाँ पर सारे subject के साथ क्या लगता है, वर्भ लगता है चलते हम लोग अगले प्रस्ट की तरफ नेहा डैस absent for a long time देखें आपे क्या है, कि नेहा जो हुआ लंबे समय से क्या है, अनुपस्थी थे, तो इस तरह के sentence को generally हम लोग जो है हुआ present perfect में रखते हैं, तो यहाँ पे right answer हो जाएगा क्या, तो नेहा has been absent for a long time यानि नेहा जो है हुआ लंबे समय से क्या है, अनुपस्थी थे चलते हम लोग अगले प्रस्ट की तरफ प्रस्ट है, I wish my mother does a doctor I wish my mother does a doctor, देखिए आपे जब कभी भी I wish, we wish are he, we said इस तरह का कोई भी sentence रहता है, तो यह जो है हुआ आपका suppositional sentence होता है, और मैंने पहले ही बताया कि suppositional sentence में subject चाहे कोई भी रहे भरवा मेसा क्या लगता है, वर लगता है, यानि इस प्रस्ट का जो right answer हो जाएगा, वो option number क्या हो जाएगा बाबू एक हो जाएगा, अगले प्रस्ट की तरह चलते हैं, प्रस्ट है, did you die as to putna last month, आप देखिए यहाँ पे क्या है कि last past ago before रहेगा, अगर किसी भी sentence में तो गो क्या हो जाएगा बाबू simple past हो जाएगा, और यह simple past का क्या है, interrogative sentence यह जो आपका concept है, वो है simple past का interrogative sentence, देखिए इस तरह के जो प्रस्ट हैं इसमें अकसर हम लोग दलती कर बैठते हैं कि अब last देखे, तो हमको लगा simple past होगा, तो हम यहाँ पे direct भर्व का दूसरा रूप लगा देते हैं लेकिन हमको यह ध्यान देना है कि यह simple past का interrogative sentence है और डीड का प्रियोग अल्रेडी किया जा चुका है, तो जब डीड का प्रियोग किया जा चुका है, तो अब यहाँ पर हम लोग भर्व के पहले रूप का क्या करेंगे, प्रियोग करेंगे तो यहाँ पे जो हमारा right answer हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, option number C यानि go हो जाएगा, अगले प्रस्न के तरफ चलते है प्रस्न है, his father will have reached the station before the train, देखिए हाँ पे क्या है, यह अभी आपका future perfect है, और future perfect के साथ जब दूसरा cloud होगा, तो simple present में होगा, तो यहाँ पर जो है हुआ, right answer क्या हो जाएगा the train starts, यानि option number B, क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, क्योंकि यह वाला cloud जो है, वह क्या होगा वो simple present में होगा, और वो वाला cloud किस में था भाबू, तो वो वाला cloud आपका जो होगा future perfect में था, चलते हम लोग अगले प्रसन के तरफ, प्रशन है, we shall organize cultural program if the principle dash us, अब यहाँ पर देखे क्या है, कि यह भी sentence जो है, वो conditional है, conditional sentence का क्या मतलब होता है भाबू, कि जब कभी भी किसी sentence में कोई condition लगा हो, कि ऐसा होता है, तो ऐसा होगा, ऐसा होता, तो ऐसा होगा, अगर तुम मुझे याद करोगे, तो मैं भी तुझे याद करूँगा, अगर तुम मुझे प्यार करोगे, तो मैं भी तुम्हें प्यार करूंगा, अगर इस तरह की बाते हैं, तो यह conditional sentence है, तो यहाँ पर क्या है, कि we shall organize cultural program, हम लोग सांस्कृतिक कारिकरम का आयोजन करेंगे, if the principle does us, अगर principle हम लोगों को allow करते हैं, तो यह वाला अगर आपका जो हुआ क्या है, तो यह वाला अगर simple future में है, यह वाला क्लाउज आपका किसम है गुरू, तो simple future में है, तो यह वाला आपका किसम हो जाएगा, simple present में होगा, तो अगर यह simple present में है, तो ता principle जो हुआ हुआ third person singular number है, इसके साथ singular verb का परियोग करेंगे, तो यहाँ पर right answer क्या हो जाएगा, option number भी allows, चलते हम लोग अ तो यह हमको मान करके चलना चाहिए, कि sentence जो होगा, किसमें हो जाएगा, तो sentence हमारा simple present में होगा, किसमें होगा अब आपका, simple present में होगा, अब देखिए यहाँ पर क्या है, कि C third person singular number है, तो इसके साथ कौन सा भव का परियोग करेंगे, singular भव का परियोग करेंगे, तो नि, option number 1, बिल्कुल सही जबाब है, अगले प्रसंद के तरफ चलते हैं, प्रसंद है, why this time, tomorrow, sita dance home, देखे, अगर इस तरह का sentence रहता है, by this time, by January, by February, और इससे कोई future का time का जो हुआ बोध हो, और यह लगे, कि future में दिये गया समय के भीतर कोई काम पूरा कर लिए जाने की स बाबना है, तो वो तमाम sentence को हम लोग किसमें रखते हैं, तो future perfect में रखते हैं, किसमें रखते हैं बाबू, future perfect में रखते हैं, और इस तरह का sentence बहुत ही ज़ादा महतपूर्ण होता है, examination point of view से, और इसमें जो हगए subject के साथ, हम लोग will या sell का प्रियोग करते हैं, उसके बा time अगले समय तक, इस समय तक कल, sita dash home, sita घर पहुच चुकेगी, तो यह future perfect tense का वाकिया है, तो sita है, यहाँ पे तो उसके बाद क्या होगा, हमारा will होगा, will के बाद क्या होगा, have होगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, reach का तीसरा रूप क्या हो जाएगा, reach डोल जाएगा, correct हो जाएगा, option number 1, चलते हम लोग अगले प्रस्न के तरफ, प्रस्न है, Roma dash at this moment, जब कभी भी time of adverb के रूप में, eight present रहे, क्या क्या रहे, time of adverb के रूप में, eight present रहे, at the moment रहे, at the moment रहे, at present रहे, now रहे, this morning रहे, अगर इस तरह का, कोई भी time of adverb हो, तो आप जहा हुआ, उसे किस tense में समझेंगे, तो उसे आप present continuous tense में समझेंगे, किस में समझेंगे बाबू, present continuous tense में समझेंगे, और present continuous tense का जो structure होता है, वो subject प्लस auxiliary भर्ब, प्लस भर्ब का चोथा रूप, प्लस क्या होता है, object होता है, औ और auxiliary भर्व के रूप में क्या क्या आपके पास होता is MR, अब बात करेंगे यहाँ पे, कि यहाँ पे हमारा कौन सा option सही है, तो रोमा चुकी किसी का नाम है, third person singular number है, इसके साथ singular भर्व लगाएंगे, तो यहाँ पे right answer हो जाएगा option number A, यानि is reading, बिल्कुल सही जबाब होगा, अगले प्रसन के तरफ चलते हैं, प्रसन है, the prime minister does for France tomorrow, देखे, प्राइम मिनिस्टर का जो कारीकरम होता है, वो पुर्व निधारित होता है, और जब कोई कारीकरम जो है, वो प्री-प्लाइंड एक्सन हो, जिसमें बदलाव होने की संभावना नहीं हो, प्री-प्लाइंड है, तो यहाँ पे भर्व क्या लगेगा, singular लगेगा, यानि right answer यहाँ पे क्या हो जाएगा, lips हो जाएगा, यानि प्रधान मंत्री कल जो हुआ फ्रांस के लिए निकलेंगे, चलते हम लोग अगले प्रसन के तरफ प्रसन है, when father reached with our station, the train dash left, यहाँ पे भी देखिए क्या है, क तो आपका past perfect, क्या है पाभू, past perfect, और past perfect में आपको हमने पहले ही बताया, कि अपने साथ जो हुआ क्या करते हैं, तो अपने साथ जो हुआ एक और sentence को लाते हैं, जो simple past में होते हैं, और यह दोनों sentence when से, after से, before से क्या होते हैं, connected होते हैं, तो यहाँ पर देखिए when से connected है, when father rich the station, यानि subject plus v2 plus object simple past में, तो यह किस में हो जाएगा, past perfect में हो जाएगा, और past perfect का structure आपको पता है, subject plus head plus verb का तीसरा रूप पलस क्या हो जाएगा, object हो जाएगा, तो the train, head, lift यानि option number C बिलकुल क्या है, सही जवाब है, अगले प्रस्न की तरफ चलते हैं, प्रस्न है, कुलं अमेरिका का खोज किया, तो कुलंबस ने अमेरिका का खोज किया, यानि ये past की बात है, तो यहाँ पे जो हुआ, क्या हो जाएगा, discovered, यानि subject plus v2 का, दूसरा रूप plus object, यानि इस तरह के sentence को हम लोग किस में रखेंगे बावू, simple past में रखेंगे, यानि option भी विलकुल क्या है, सही जवाब है, अगले प्रस्न के तरफ चलते हैं, प्रस्न है सुसमिता, gone before father came, ये भी देखिए आपका क्या है, तो यह भी concept जो है, वह सेम सेम है, कि अगर आप past perfect को लेते हो, तो past perfect sentence में जो है, क्या होता है, कि दो clause होता है, एक जो होता है, वह simple past होता है, एक क्या होता है, तो ये वाला जो sentence होगा, वह किस में होगा, तो ये वाला sentence आपका किस में हो जाएगा, past perfect में हो जाएगा, और इसका structure आपको पता है, subject plus head plus भर्व का तीसरा रूप plus क्या होता है, object होता है, तो यहाँ पर right answer क्या हो जाएगा, option number B, यानि head हो जाएगा, चलते हैं लोग अ future perfect होगा, जो ये बता रहा कि भविश्य में दिये गए समय के वितर, कोई काम पूर्ण कर लिए जाने की क्या है, संभावना है, तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, future perfect जो tense होता है, ये future perfect tense का जो होगा, आपका structure क्या होता है, तो ये आपका structure होता है, subject plus will ya, will ya, cell, plus have, plus भाव का तीसरा रूप, पलस क्या होता होता हो, object होता, अब देखिए यहाँ पर right answer जो हो जाएगा, वो option number क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब है, अगले प्रस्न की तरफ चलते हैं, प्रस्न है, the patient had died before the doctor dash, अब देखिए यहाँ पर क्या है, ये past perfect है, तो ये past perfect है, औ simple past का structure, subject प्लस भाव का दूसरा रूप, प्लस object, come का दूसरा रूप क्या हो जाएगा, game हो जाएगा, यानि right answer हो जाएगा, option number 1, बिल्कुल सही जवाब है, तो दोस्तों, उमीद करते हैं कि आज का ये महत्पुन सत्र, बहुत ही important सत्र, आपको बहुत अच्छा लगा होगा आपको मज़ा आया होगा, आप बहुत कुछ सीखे होंगे, तो यदि आपको अच्छा लगा है, तो हमें कमेंट करके बताएगे कि आपको कैसा लगा है, और हाँ, आप अपने दोस्तों के साथ इसे जरूर सेर कीजेगा, और यदि वीडियो अच्छा लगता है, तो आप ज दरूर कीजेगा, धन्यवाद.